नमस्कार, आज अपन बात करेंगे janmashtami पर भगवान श्री कृष्ण को पंजीरी का भोग क्यों लगाया जाता है। वैसे तो भगवान श्री कृष्ण के जन्म दिवस पर छप्पन प्रकार के भोग भगवान श्री कृष्ण को लगाए जाते हैं, लेकिन क्या आपको पता है उससे सबसे नंबर वन भोग है धनिया की पंजीरी। भगवान श्री कृष्ण को धनिया की बनी हुई पंजीरी बहुत ही प्रिय है अपने प्रसाद में। आप छप्पन प्रकार के भोग भगवान श्री कृष्ण को लगा रहे हो, लेकिन उसमें धनिया की बनी हुई पंजीरी नहीं है ना, तो वो सारे भोग कुछ काम के नहीं है, क्योंकि भगवान को सबसे ज़्यादा प्रिय धनिया की पंजीरी बहुत ही प्रिय है। अब भगवान श्री कृष्ण को ये धनिया की बनी हुई पंजीरी प्रिय क्यों है, इसकी एक पौराणिक मान्यता है जो मैं आपको आज बताता हूँ। कहते हैं जब बाल्यकाल में भगवान श्री कृष्ण माखन मिश्री बहुत खाया करते थे। आपने भी सुना होगा और बहुत सारी देखा भी होगा कि बचपन में भगवान श्री कृष्ण, पढ़ा होगा आपने पुराणों में और ग्रंथों में कि भगवान श्री कृष्ण बचपन में बहुत ही माखन और मिश्री खाया करते थे। तो माता यशोदा जब ये देखती थी कि भगवान श्री कृष्ण माखन और मिश्री बहुत ज़्यादा खाते हैं, तो उस माखन और मिश्री का प्रभाव, नुकसान भगवान श्री कृष्ण के शरीर में ज़्यादा ना हो, इसके लिए माता यशोदा धनिया की पंजीरी बनाकर श्री कृष्ण को खिलाती थी। वो खिलाने से श्री कृष्ण को वो जो माखन और मिश्री पच जाया करते थे और उनको ज़्यादा नुकसान नहीं होता था उनके शरीर शरीर को। इसीलिए तब से एक मान्यता चली आ रही है कि धनिया की पंजीरी भगवान श्री कृष्ण को बहुत ही प्रिय है और जब भी janmashtami आती है तब भगवान श्री कृष्ण को धनिया की पंजीरी का भोग लगाया जाता है। इसके साथ ही कहते हैं कि धनिया की जो पंजीरी है ना, उसका हेल्थ बेनिफिट भी बहुत है। आप नॉर्मल दिनों में भी धनिया की पंजीरी बनाकर खा सकते हो, उसका बहुत ही अच्छा लाभ आपको मिलता है। अब क्या-क्या लाभ है मैं आपको बताता हूँ। सबसे नंबर वन, धनिया की पंजीरी में कैल्शियम होती है और एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती है। यह आपकी पेट की बीमारियों को खत्म करती है। सेकंड, जिस किसी को भी यूरिन इन्फेक्शन है, इसमें भी धनिया की पंजीरी बहुत लाभ देती है। थर्ड, यह आंखों की रोशनी भी बढ़ाती है। अगर किसी की आंखें कमज़ोर हैं तो धनिया की पंजीरी का उपयोग कर सकते हैं, यह आंखों की रोशनी बढ़ाने में फ़ायदा देती है। फोर्थ, यह पाचन तंत्र को मजबूत करने का भी काम करती है। अगर किसी का पाचन तंत्र मजबूत नहीं रहता है तो उसको धनिया की पंजीरी बना के खानी चाहिए।
फाइव, जिसको भी गठिया रोग है उसको भी धनिया की panjiri खानी चाहिए, उसको भी उस रोग में लाभ मिलता है। सिक्स, यह दिमाग को शांत रखती है और इंसान के मस्तिष्क को तेज करती है। अगर आप धनिया की panjiri खाओगे तो आपके मस्तिष्क को शांत रखेगी और आपके दिमाग को तेज करेगी। इसीलिए धनिया की panjiri के shree krishna को तो बहुत प्रिय है, साथ में इसका हेल्थ बेनिफिट भी बहुत है। इसी के साथ आज यहीं मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। और ऐसे ही अध्यात्म से जुड़े विषय में आपके लिए आगे भी लाता रहूँगा।